क्वेश्चन एक, किस नदी में हीरा पाया जाता है? ऑप्शन ए गोदावरी नदी, ऑप्शन बी यमुना नदी, ऑप्शन सी गंगा नदी, ऑप्शन डी कृष्णा नदी। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी कृष्णा नदी में हीरा पाया जाता है। क्वेश्चन दो, किस देश का कानून सबसे कठोर है? Option A Saudi Arab, option B Bharat, option C रूस, ऑप्शन डी चीन। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सऊदी अरब का कानून सबसे कठोर है। क्वेश्चन तीन, चेतक का घोड़ा किससे संबंधित है? Option A Rani Lakshmibai, option B Maharana Pratap, option C Shivaji Bhonsle, option D Rana Sanga. तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी महाराणा प्रताप से चेतक का घोड़ा संबंधित है। क्वेश्चन चार, सबसे ऊंची इमारत कौन सी? ऑप्शन ए जामा मस्जिद, option B Taj Mahal, option C Qutub Minar, option D Burj Khalifa. तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी बुर्ज खलीफा। सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? बुर्ज खलीफा। वैसे तो ताजमहल से ऊंचा मीनार कुतुब मीनार है, लेकिन सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? बुर्ज खलीफा। जीवन जीने के लिए क्या जरूरी है? ऑप्शन ए वायु, ऑप्शन बी भोजन, ऑप्शन सी पर्यावरण, ऑप्शन डी पानी। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है है वायु से क्या आप जी सकते हैं? वायु से ऑक्सीजन जरूरी है, भोजन भी जरूरी है, पानी भी जरूरी है, लेकिन जीवन जीने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है? पर्यावरण, क्योंकि पर्यावरण में ये तीनों चीज़ें आएगी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? पर्यावरण। क्वेश्चन छः, पृथ्वी पर कुल कितने महाद्वीप हैं? ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी छः, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी आठ। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी आठ। पृथ्वी पर कुल कितने महाद्वीप हैं? आठ। पहले सात थे, अब आठ हो गए हैं। क्वेश्चन सात, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? ऑप्शन ए दुग्ध उत्पादन से, ऑप्शन बी चावल उत्पादन से, ऑप्शन सी गेहूं उत्पादन से, ऑप्शन डी गन्ना उत्पादन से। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए दुग्ध उत्पादन से। श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? दुग्ध उत्पादन से। क्वेश्चन आठ, ऐसा कौन सा देश है जहां एक भी बार भूकंप नहीं आया? ऑप्शन ए भारत, ऑप्शन बी चीन, ऑप्शन डी रूस, ऑप्शन डी नॉर्वे। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है नॉर्वे। एक ऐसा देश है जहां एक भी बार भूकंप नहीं आया। इसका राइट आंसर है नॉर्वे।
क्वेश्चन नौ, किस देश के लोग अधिक परिश्रमी हैं? Option A Uttar Pradesh, option B Bharat, option C Japan, option D रूस। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी जापान। जापान में सबसे अधिक परिश्रमी है, भारत में भी है, लेकिन और लोग कामचोर है, इसीलिए भारत नहीं होगा। इसका राइट आंसर है जापान। क्वेश्चन दस, भारत में लगभग इतनी भाषाएं बोली जाती हैं। ऑप्शन ए बीस भाषाएं, ऑप्शन बी पचास भाषाएं, ऑप्शन सी बाईस भाषाएं, ऑप्शन डी दस भाषाएं। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बाईस भाषाएं। लगभग लगभग भारत में एक सौ इक्कीस भाषाएं बोली जाती हैं, लेकिन बाईस भाषाओं को मान्यता प्राप्त है। संविधान में बाईस भाषाओं को मान्यता प्राप्त है। कि कुल कितनी भाषाएं बोली जाती हैं? लगभग एक सौ इक्कीस भाषाएं बोली जाती हैं भारत में। इसका राइट आंसर है बाईस। इन दोनों को याद कर लेना है। क्वेश्चन ग्यारह, महाभारत को किस भाषा में लिखा गया? Option A Hindi, option B Sanskrit, option C Farsi, option D Hindi Sanskrit दोनों में। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी संस्कृत में। महाभारत को किस भाषा में लिखा गया है? संस्कृत में। क्वेश्चन बारह, भारत में कुल कितनी नदियां हैं? ऑप्शन ए दस नहीं सौ, ऑप्शन बी तीन सौ, ऑप्शन सी दो सौ, ऑप्शन डी चार सौ। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी दो सौ। भारत में कुल कितनी नदियां हैं? दो सौ। भारत में छोटी बड़ी नदियों को मिलाकर कुल कितनी नदियां हैं? दो सौ। तेरह, महाभारत में कुल कितने अध्याय? ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी अट्ठारह। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी अट्ठारह। महाभारत में कुल कितने अध्याय हैं? अट्ठारह। और इन अध्यायों को पर्व भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पर्व। महाभारत में कुल कितने अध्याय हैं? अट्ठारह। क्वेश्चन चौदह, भारत की सबसे पवित्र और लंबी नदी कौन सी? Option A Ganga, option B Yamuna, option C Brahmaputra, option D Kaveri. तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए गंगा। भारत की सबसे पवित्र और लंबी नदी कौन सी है? गंगा, जो बंगाल की खाड़ी से बहकर गंगोड़ी में गिरती है। इस क्वेश्चन को एकदम अच्छे से याद कर लेना, ये जरूर एग्जाम में आएगा। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? Option A Raja Ram Mohan Roy, option B Swami Dayanand Saraswati, option C Swami Vivekananda, option D doctor Sarvepalli Radhakrishnan. तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी स्वामी दयानंद सरस्वती ने दस अप्रैल अठारह सौ पचहत्तर को आर्य समाज की स्थापना की। अठारह सौ पचहत्तर को दस अप्रैल को की थी, अप्रैल।
और 1875 को। आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी दयानंद सरस्वती ने 10 अप्रैल 1875 को। इसको बिल्कुल याद करना है, भूलना नहीं। हमारे चैनल पे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पर gk के वीडियो बनाई जाती है और सभी comptetive exam की तैयारी कराई जाती है।